Harbhajan Singh एक बेहतरीन स्पिनर है और सभी उनसे बहुत प्यार करते हैं। वह एक बल्लेबाज भी है। उन्होंने cricket खेलते हुए तेईस साल पूरे कर लिए हैं। स्पिनर को दुनिया भर से ढेर सारे संदेश और पोस्ट मिले, जहाँ उन्हें शानदार और सफल करियर के लिए बधाइयाँ दी गई। Harbhajan ने 103 टेस्ट मैचों में 417 विकेट लिए हैं। और 236 एकदिवसीय मैचों में दो सौ उनहत्तर विकेट लिए हैं। स्पिनर ने भारत के लिए 28 टी ट्वेंटी मैचों में 25 विकेट भी लिए हैं। वे बेहद प्रतिभाशाली गेंदबाज हैं। स्पिनर ने अब cricket से संन्यास की घोषणा की है। सब दंग रह गए। जब media ने उनसे संन्यास की वजह पूछी तो मैं आपको बताता हूँ कि उन्होंने क्या कहा। उन्होंने कहा, खराब गेंदबाजी करने से आपको 400 विकेट नहीं मिलते। खराब गेंदबाज इतने विकेट नहीं ले सकते, केवल प्रतिभाशाली गेंदबाज ही ऐसा कर सकते हैं। आप सभी ने मुझे इतने विकेट लेते हुए देखा है। हालाँकि चयनकर्ताओं ने मुझे कभी भी टीम के लिए नहीं चुना। मैंने चयनकर्ताओं सहित लोगों से संपर्क करने की कोशिश की, लेकिन कोई प्रतिक्रिया नहीं मिली। मुझे BCCI से उचित समर्थन नहीं मिला, क्योंकि कोई स्पष्टता नहीं थी। मैंने संन्यास लेने का फैसला किया। Harbhajan के बयान से लोग काफी हैरान थे। साथ ही Harbhajan ने 10 दिन पहले पंजाब प्रांतीय Congress कमेटी के प्रमुख Navjot Singh Sidhu से भी मुलाकात की थी। और ठीक 10 दिन बाद Harbhajan ने cricket छोड़ दिया, जबकि Harbhajan के करीबी सूत्रों ने बताया कि वह एक आईपीएल टीम को कोच करने की तैयारी कर रहे थे और इसके लिए उन्हें cricket से संन्यास लेने की जरूरत थी। उसी समय Congress के सूत्रों ने कहा कि Harbhajan का राजनीति के प्रति बहुत अधिक झुकाव था और वह इसमें भाग ले सकते हैं। अब इन दो अलग-अलग कहानियों के साथ हमें इंतजार करना होगा और देखना होगा कि स्पिनर आगे क्या करते हैं।